मुखर जी को नमन करता हूँ कश्मीर अगर भारत में है तो उसका कारण डॉक्पर शामा प्रसाद मुखर जी का भरिदान है अगर यह मेरे देश में जाने के लिए अगर मुझे पर्मिट लेना पड़ता है अगर इस देश में दो दो प्रधान मंत्री ले फेह प्र जा viol हमारा है और इना परमिट के कश्मीर के अंदर उन्होंने प्रवेश किया कश्मीर में दिलंगा अगर फैराया जाता है तो शामा प्रसाद मुखर जी के कारण फैराया जाता है इस बात का अभिमाल है कि हम शामा प्रसाद मुखर जी के बनिदान से इस देश को एकत्रित रहने का जजबा लेते हैं सीख लेते हैं और उसके उपर अमल करते हैं शामा प्रसाद लुखर जी को बहुत बहुत विनम्र आदराजलिया रपित करता हूं